Hello and very good evening everyone, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का safalta.com की क्लासेस पर। साथ रहेंगे सक्सेस तक, तो हमारा क्रीडो है साथ रहेंगे सक्सेस तक। तो सभी लोग फटाफट से क्लास में लाइव आ जाइए। क्लास आप सभी की लाइव आ चुकी है जी। जिस काम में देखिए क्लास को स्टार्ट करेंगे, सफल होने की संभावना जिस काम में सबसे ज़्यादा हो उसको करने पर हम सफल तो होते हैं, लेकिन जिस काम में असफलता की संभावना ज़्यादा हो उसको करने पर हम श्रेष्ठ होते हैं। तो बहुत ही अच्छे मोटिवेशन के साथ में क्लास को किया है स्टार्ट। तो देखिए एक और आपके लिए मोटिवेशनल कोट कि कामयाबी मुझे ना मिले ये अलग बात है, पर मैं मेहनत ही ना करूं ये बहुत गलत बात है। कि कामयाबी मुझे ना मिले ये अलग बात है, पर मैं मेहनत ही ना करूं ये गलत बात है। तो चलिए क्लास जो है आप सभी की स्टार्ट हो चुकी है। Deepakshi Baliyan ji good evening, Charu Singhal ji good evening, very good evening, Sachin Chaudhary ji good evening, Pooja Gautam ji good evening, Akash Rathore ji good evening, very good evening. तो चलिए सबसे पहले क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और जो बच्चे आज हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं सभी लोग सब्सक्राइब करेंगे safalta.com के चैनल को। अब देखिए इस क्लास की जो आपको पीडीएफ है वो मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, आप सभी को नीचे लिंक दिया गया है, वहां पे आप सभी को इसका पीडीएफ मिलेगा। आप सभी को जाना है safalta.com की जो ऐप है प्ले स्टोर पे जाके आप सभी को उसको इंस्टॉल करना है, वहां पे आप सभी को पीपीटी मिल जाएगी। तो देखिए आज जो है आपकी जो क्लास है डिक्शनरी वर्ड सीक्वेंस की है कि डिक्शनरी वर्ड्स जो होते हैं इंग्लिश के उनको किस तरह से सीक्वेंस में एक प्रॉपर ऑर्डर में जमाया जाएगा, उस सब के लिए आपकी क्लास है। तो चलिए पहला प्रश्न आप सभी के सामने। देखिए सारे क्वेश्चन जो आज हम करेंगे SSC CGL में जो प्रीवियस ईयर में आपके आए हुए हैं सारे क्वेश्चन आपके हम वो करने वाले हैं। तो देखिए आपको दिया गया है निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। Arrange the given words in the sequence in which they occur in the dictionary. So what will be our correct answer? Himanshu, I am very good, आप बताइए आप कैसे हैं। Daksha Siddiqui ji good evening, very good evening. Aryak Singh ji good evening, very good evening. Shilpi good evening, very good evening Shilpi. Chandni Vishwakarma ji good evening, very good evening. तो सभी लोग क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम शेयर कीजिए। हाँ जी, देखिए फर्स्ट प्रश्न आप सभी के सामने, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Herbivorous, harmony, house, honour and helm. क्या हो जाएगा इसके लिए करेक्ट आंसर? चलिए दीपाक्षी का आंसर आ चुका है बी, सेजल तोमर का भी आंसर आ चुका है बी, सचिन का आंसर आया है सी, हिमांशु का आंसर बी और दीपाक्षी का आंसर बी आ चुका है यहाँ पे। तो देखिए आपको वर्ड्स गिवन है herbivorous, harmony, house, honour and helm. तो देखिए सबसे पहले हमको किसको लेना है, देखिए HA, H के बाद क्या आ गया, ए आ गया। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हार्मोनी आ जाएगा, सबसे पहले क्या आ जाएगा, हार्मोनी आ जाएगा।
उसके बाद देखिए यहाँ पे HE आ गया और R आया, HE और L आया, तो एक के बाद में क्या आएगा आपका, एक के बाद में जो आपका आना चाहिए, दो के बाद में जो आना चाहिए वो आपका क्या आना चाहिए, यहाँ पे 5 आना चाहिए। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा हेल्म, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका क्या आएगा, हेल्म के बाद में आपका देखिए अब यहाँ पे हर्बीवोरस आपका आ जाएगा, हर्बीवोरस। उसके बाद में देखिए HOU और HON तो आएगा ऑनर, और सबसे लास्ट में जो आएगा वो आ जाएगा HOUSE। तो देखिए यहाँ पे क्या बना ऑर्डर, 2 5 1 4 and 3, और ऐसा जो है ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी आप सभी का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। जी बहुत अच्छे, करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आप सभी का हो जाएगा option B. Aanchal Verma ji good evening, very good evening. तो निशांत का आंसर बी, सचिन चौधरी का आंसर बी, दीपाक्षी, निशांत सभी का आंसर आ चुका है बी। चलेंगे प्रश्न संख्या 2 पर। प्रश्न संख्या 2 में आपको दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार जमाइए। तो चलिए सभी लोग क्लास को फटाफट लाइक शेयर करते रहिए। जितना ज़्यादा लाइक शेयर करेंगे उतने ज़्यादा स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ेंगे और उतने ज़्यादा लोगों तक हमारी क्लास पहुंचेगी। तो चलिए सभी का जो आंसर था एकदम करेक्ट था। लास्ट क्वेश्चन के लिए दिया गया है arrange the given words in the sequence in which they occur in the dictionary. निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Dragon, Dracula, dormant, drapery and deviate. क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर? जी सेजल तोमर का आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। सेजल तोमर ने आंसर कर दिया है ए। देखिए dragon, Dracula, dormant, drapery and deviate, क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए सचिन चौधरी का आंसर आ चुका है बी, निशांत का आंसर ए, हिमांशु सिंह का भी आंसर आ चुका है बी, निशांत सिंह का आंसर ए आ चुका है। बहुत अच्छे। चलिए बाकी सभी लोग भी कमेंट करेंगे। दीपाक्षी बालियान का भी आंसर हमारे पास में आ चुका है ए, शिल्पी का आंसर ए, चारू सिंगल का आंसर ए, पूजा गौतम का आंसर ए, निशांत का आंसर ए, आर्यक सिंह का भी आंसर आ चुका है ए। तो देखिए <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले क्या आ जाएगा, देखिए डीई, सबसे पहले डीई तो डेविएट आ गया, सबसे पहले डीई तो डेविएट आ गया। अब देखिए 5 से सारे क्वेश्चन जो आपके ऑप्शन हैं वो सब स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। Good evening Aanchal, very good evening. अब डेविएट के बाद आपका क्या आ जाएगा, देखिए DO O आ गया तो डॉर्मोंट आ जाएगा, डॉर्मोंट आपका आ जाएगा, ठीक है। डॉर्मोंट के बाद आपका आएगा क्या, ड्रैकुला। देखिए DRA DRA, लेकिन यहाँ पे C आ रहा है तो ड्रैकुला आ जाएगा। उसके बाद में देखिए आपका आ जाएगा ड्रैगन। उसके बाद में आपका आना चाहिए, क्या आना चाहिए, देखिए DRAP और यहाँ पे आ रहा है DRAG, तो यहाँ पे ड्रैगन आ जाएगा। और सबसे लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, 4 पे जो है आपका ड्रेपरी।
तो यहाँ पे देखिए क्या बना, 5 3 2 1 4। तो ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का क्या हो जाएगा correct answer, option A correct answer हो जाएगा। बहुत अच्छे, तो आंचल का भी आंसर आ चुका है ए। चलिए प्रश्न संख्या 3 आप सभी के सामने, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Flinching, flintlock, flint pites, flintlocks and flinchers. क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर जी, क्या होगा हमारा correct answer? Flinching, flintlock, flint pites, flintlocks and flinchers. चलिए सचिन चौधरी का आंसर आ चुका है थर्ड का ए। सचिन चौधरी ने आंसर कर दिया है थर्ड क्वेश्चन का ए। जी महेंद्र ओरान का भी आंसर ए, आकाश राठौड़ का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। बाकी सभी लोग, चलिए हिमांशु का आंसर आ चुका है थर्ड का सी। हिमांशु ने आंसर कर दिया थर्ड क्वेश्चन के लिए सी। अब देखिए चेक करते हैं सबसे पहले तो देखिए FLI और N तक तो यहाँ पे सब में ऑलमोस्ट सेम है, FLIN, FLIN, FLIN और FLIN, तो इतना तो सभी में सेम चल रहा है फ्लिन। और फिर देखिए C आ गया यानी कि CHER, तो फ्लिंचर सबसे पहले 5 आ गया। उसके बाद में देखिए आपका क्या आ जाएगा, फिर आएगा फ्लिंचिंग, फिर से C और H आ रहा है, यहाँ पे H था, यहाँ E था और यहाँ पे I था, तो अब आ जाएगा आपका फ्लिंचिंग। फ्लिंचिंग के बाद आप सभी का आ जाएगा फ्लिन पाइट्स। देखिए फ्लिन P आ गया, तो यहाँ पे पाइट्स आ गया, तो क्या आ गया आपका 3 आ गया। फिर उसके बाद में देखिए फ्लिंट लॉक आ जाएगा, तो 2 आया, और लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, आपका लास्ट में आ जाएगा फ्लिंट लॉक्स, तो ये आपका आ गया लास्ट में। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर बनेगा 5 1 3 2 4, ऑप्शन सी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Kashish ji very good evening. तो जितने बच्चों ने सी आंसर किया सभी का आंसर करेक्ट है। महेंद्र ओरान बेटा 5 तो ऑप्शन में भी नहीं है, तो थर्ड का जो आंसर आएगा आप सभी का सी आ जाएगा। हिमांशु, सेजल, दीपाक्षी और दीपाक्षी बालियान का आंसर सी आया हमारे पास। सचिन चौधरी का भी आंसर सी था, चांदनी विश्वकर्मा का भी आंसर सी। तो जितने बच्चों ने आंसर किया है सी, तो सभी का आंसर एकदम करेक्ट है। Neetu Pal ji very good evening, good evening, very good evening बेटा। तो चलिए जल्दी से करेंगे अगले प्रश्न का आंसर। प्रश्न संख्या 4 आप सभी के सामने जी। अब देखिए निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखना है। तो कशिश श्रीवास्तव का भी आंसर आया 5 1 3 2 4 लास्ट क्वेश्चन का।
आकाश राठौड़ बेटा जूम तो नहीं हो सकता क्लास में, लेकिन आपको दिखाई दे रहा होगा क्योंकि शब्द इतने छोटे भी नहीं हैं हमारे, काफ़ी बड़े हैं। तो चलिए कशिश श्रीवास्तव का यहाँ पे आंसर आ चुका है ए, कशिश ने आंसर कर दिया है ए। फोर्थ क्वेश्चन का हमारे पास आंसर आ चुका है ए। सचिन चौधरी का भी आंसर ए, सेजल तोमर का भी आंसर ए, आकाश राठौड़ का आंसर ए, दीपाक्षी बालियान का भी आंसर आ चुका है ए, हिमांशु सिंह का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। तो देखिए चलिए करते हैं इसे। देखिए CLOC आ गया और बाकी सभी में देखिए D D D और यहाँ पे 5 में भी C है, लेकिन देखिए K आ रहा है बाद में, यहाँ पे भी K आ रहा है, यहाँ पे देखिए W आ गया W, लेकिन यहाँ पे L आ गया। तो देखिए सबसे पहले क्या आ जाएगा, क्लोक लिप, ठीक है। उसके बाद में आपका क्या आ जाएगा, क्लोक वाइज आ जाएगा, क्लोक वाइज। उसके बाद में देखेंगे देखिए CLODP, CLODP और यहाँ पे D आ रहा है तो कोडियर आ जाएगा, क्लोडियर आ जाएगा आपका। तो यहाँ पे देखिए 1 आया, 5 आ गया, उसके बाद में आपका 2 आ चुका है और उसके बाद में आपका क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, क्लोड पेट्स, क्लोड पेट्स। तो यहाँ पे आपका आ गया 3 और बचा क्या हमारा 4, तो क्लोड पोल्स आपका सबसे लास्ट में। तो 1 2 2 1 5 2 3 4 ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। बहुत अच्छे Kusum ji, good evening, very good evening Kusum. Neetu Pal बेटा आप अपनी क्लास की जो डेटा की स्पीड है वो बढ़ा लीजिए, आपको सब अच्छे से दिखाई देगा। चलिए प्रश्न संख्या 5, प्रश्न संख्या 5, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। Dyke, dwindle, dwell and die. आपको दिया गया है dyke, dwindle, dwell and die. क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? जी स्वाति गंगवार जी नमस्ते, वेरी गुड इवनिंग बेटा। आर्यक सिंह क्लोडियर बेटा लिख लिया हमने, क्लोडियर लिख दिया था उसमें। आकाश राठौड़ का आंसर आ चुका है सी, सचिन चौधरी का आंसर ए, सेजल का भी आंसर आ चुका है ए, दीपाक्षी का आंसर फिफ्थ का ए, हिमांशु का भी आंसर आ चुका है फिफ्थ का ए, हिमांशु, दीपाक्षी, सेजल, कशिश श्रीवास्तव का भी आंसर है, निशांत सिंह का भी आंसर आ चुका है ए, आंचल का आंसर भी आ चुका है ए। तो देखिए दीपाक्षी, आंचल, निशांत, सचिन चौधरी सभी ने आंसर कर दिया है ए। तो देखिए सबसे पहले क्या आएगा, देखिए ये तो DY है, यहाँ पे W है, यहाँ पे भी W है और यहाँ पे क्या है आपका Y। तो देखिए सबसे पहले तो DW और E वाला आ जाएगा तो ड्वेल आ जाएगा। उसके बाद में फिर से हमारे पास में क्या आ जाएगा, ड्विंडल आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ड्विंडल।
ठीक है, तो सबसे पहले 3 आया, उसके बाद में क्या आ गया, 2 आ गया। अब डायक और डाय में से क्या बन जाएगा, तो सबसे पहले DYE, यहाँ पे 4 आ गया और उसके बाद में क्या आ जाएगा DYKE, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा 1। तो 3 2 4 1, ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ए। तो ऑप्शन ए आप सभी का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आंचल उज्जवल का आंसर एकदम करेक्ट, रूपम राव का आंसर करेक्ट, शिल्पी का भी आंसर करेक्ट है, आर्यक सिंह का भी आंसर करेक्ट, कंचन पाठक का भी आंसर एकदम सही। तो चलिए प्रश्न संख्या 6 आप सभी के सामने। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। <clears throat> यांगची, याकिंग, याकुजास, योबरी एंड योबिश। क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर? तो क्लास को लाइक शेयर करते रहें। देखिए 24 स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सभी लोग क्लास को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे। मैक्सिमम शेयर एंड सब्सक्राइब होना चाहिए। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतने ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास आपकी क्लास पहुंच पाएगी। तो देखिए सीजीएल में यहाँ से एक क्वेश्चन फिक्स है, एक क्वेश्चन फिक्स है 2 मार्क्स का, डिक्शनरी वर्ड का आपका एक क्वेश्चन फिक्स है। और आज की क्लास में जो हम क्वेश्चन कर रहे हैं सारे कैसे हैं, सीजीएल प्रीवियस ईयर पेपर हैं, प्रीवियस ईयर पेपर। आप चाहें तो गूगल पे भी जाके सर्च कर सकते हैं, सभी आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो चलिए हिमांशु का आंसर भी, दीपाक्षी, सेजल तोमर, निशांत सिंह, रूपम राव, चारू सिंगल, आर्यक सिंह, निशांत, सचिन चौधरी, दीपाक्षी, सभी का आंसर आ चुका है बी। आंचल वर्मा ने भी आंसर कर दिया है बी। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले YAK, ठीक है, और यहाँ पे भी YAK, और यहाँ पे आपको मिल रहा है YOB, और यहाँ पे भी मिल रहा है YOB। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले A वाला आएगा तो YAK। अब देखिए K में भी दो हैं, एक तो डबल K है और एक U है, तो सबसे पहले डबल K वाला आ जाएगा। उसके बाद में कौन सा आ जाएगा आपका YAKUZAS, तो सबसे पहले 2 आया, उसके बाद में क्या आ गया है, 3 आ गया है। फिर देखिए आपका आएगा YANGTZE, तो यांगशी यानी कि 1 आ गया आपका। फिर 1 के बाद में देखिए आपका यहाँ से योबरी, यहाँ भी डबल है तो यहाँ ई पहले आएगा आई से, तो YOBBERY यानी कि 4, और सबसे लास्ट में आ जाएगा YOBBISH यानी कि 5। तो 2 3 1 4 5 ऐसा है ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी आप सभी का हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो सभी बच्चों ने कशिश श्रीवास्तव, गोपाल क्लासेज, दीपाक्षी बालियान, आर्यक सिंह, चांदनी विश्वकर्मा, निशांत, रूपम राव, सभी का आंसर आ चुका है बी। तो बी जो होगा आप सभी का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। ऑप्शन बी जो है आप सभी का एकदम करेक्ट आंसर है। देखिए कंजूसी नहीं बरतनी है, क्लास को लाइक शेयर करते रहिए, क्लास रुकना नहीं चाहिए, क्लास का लाइक शेयर चलता रहना चाहिए। चलिए निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। चलिए क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, प्रश्न संख्या 6 का जो करेक्ट आंसर होगा हमारे पास में क्या आ जाएगा।
चलिए देखिए, Aditi Srivastava ji good evening, very good evening Aditi. Deepakshi Baliyan का आंसर आ चुका है 6th का बी। सचिन चौधरी का आंसर आ चुका है 6th का डी। गोपाल क्लासेस का आंसर आ चुका है हमारे पास में बी। सेजल तोमर का भी आंसर आ चुका है बी। दीपाक्षी बालियान का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में बी। तो देखते हैं, चेक करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम देखें DILL, तो यहाँ तो सभी में सेम चल रहा है, DILL और Y तक तो सभी में क्या चल रहा है, सेम है बाकी चारों में। लेकिन देखिए DILLED यहाँ पे ये सबसे पहले आ जाएगा, ये है 4 नंबर पे, ठीक है। उसके बाद में देखिए DILLY तो सभी में सेम है, यहाँ D आ रहा है आपका, यहाँ पे भी D आ रहा है, यहाँ पे भी D है, यहाँ पे A और D, देखिए डबल L तक सारे सेम है, डबल L तक सारे सेम है, और यहाँ पे I भी सेम है, IE और IE और D। तो देखिए अब यहाँ पे क्या आना चाहिए, यहाँ पे IE है, यहाँ पे IE है और यहाँ पे D आ रहा है और यहाँ पे S आ रहा है, तो क्या निकल के आएगा हमारे पास में, क्या निकल के आ जाएगा? हाँ जी, B आएगा या D आएगा, B आएगा या D आ जाएगा। देखिए पहले आएगा पांचवा, पहले आपके पास में आ जाएगा 5, DILLY DALLIES, तो यहाँ पे आ जाएगा 5, और 5 के बाद में आना चाहिए हमारे पास में, सॉरी देखिए D आएगा, 2 आएगा, फिर उसके बाद में हमारे पास आना चाहिए 5, DILLY DALLIES, तो यहाँ पे आ जाएगा 5, 4 2 5, और उसके बाद में आपके पास में क्या आएगा, फिर आ जाएगा 3, DILLY DALLY, और उसके बाद में सबसे लास्ट में आएगा 1, यानी कि DILLY DALLYING। तो यहाँ पे देखिए 4 2 5 3 और 1, ये आपका ऑर्डर बनेगा, ऐसा है ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। यस, ऑप्शन बी जो है आप सभी का करेक्ट आंसर है जी। प्रश्न संख्या 7 आप सभी के सामने, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने, Kuldeep Chaudhary ji Ram Ram, very good evening जी। प्रश्न संख्या 7 का जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा? Ball, balanced, balls, balance and balancing. क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? तो देखिए ball, balanced, balls and balance and balancing. तो देखिए यहाँ पे BAL, BAL और BAL सभी में, BAL सभी में कॉमन चल रहा है, BAL तो सभी में कॉमन है।
चलिए सचिन चौधरी का आंसर सी, चांदनी विश्वकर्मा का आंसर ए, सेजल तोमर का आंसर सी, हिमांशु का आंसर ए, कशिश श्रीवास्तव का आंसर आ चुका है सी, कुलदीप का आंसर सी, आर्यक सिंह ने भी आंसर कर दिया है हमारे पास में सी। तो देखते हैं कितने बच्चों का आंसर करेक्ट निकलेगा यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले क्या आ जाएगा आपका, सबसे पहले जो आना चाहिए 4 आना चाहिए, यानी कि बैलेंस आना चाहिए। सबसे पहले जो आएगा वो क्या आ जाएगा, बैलेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले 4 आया, 4 के बाद में जो आपका निकल के आएगा वो क्या आ जाएगा, बैलेंस्ड आ जाएगा, BALANCED। तो यहाँ पे 4 के बाद आप सभी का आ जाएगा 2, 2 के बाद देखिए बैलेंसिंग, इसी से वर्ड बन रहे हैं हमारे, इसी से बैलेंस से ही सारे वर्ड्स बन रहे हैं। तो यहाँ पे 5 आ गया। अब देखिए उसके बाद में आएगा बॉल, उसके बाद में आ जाएगा बॉल यानी कि 1 नंबर, और बॉल के बाद में जो आना चाहिए आप सभी का क्या आ जाएगा, बॉल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आ गया आपका बॉल्स जो कि है नंबर 3। तो यहाँ पे देखिए 42513, 42513, ऑप्शन सी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है आप सभी का क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो वेरी गुड। दीपाक्षी बलियान, रूपम राव, मनोज कुमार का आंसर ए आया। तो जितने बच्चों ने सी आंसर किया है, सी सभी का आंसर एकदम सही है। ऑप्शन सी जो है सभी का करेक्ट आंसर है। जी रूपम राव आपका आंसर एकदम सही है, तो सी जो होगा हमारे पास में एकदम सही आंसर हो जाएगा। जी अगला प्रश्न, नीतू पाल का आंसर सी, अदिति श्रीवास्तव का भी आंसर सी, चांदनी विश्वकर्मा ने भी आंसर कर दिया है सी। तो चलिए अगला प्रश्न आप सभी के सामने, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। आज की जो क्लास है पूरी आपकी डिक्शनरी ऑर्डर के लिए क्लास है, और ये सारे बेटा जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, सीजीएल में जो आए हुए हैं आप सभी के। तो देखिए आप सभी के सामने क्या है, डिकॉल्टे, डेसिक्रेट और आपको डेकोरस, डेस्पिकेबल एंड डेस्टिट्यूट, ये सभी वर्ड्स हैं, आपको बताना है कौन सा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। Shivani Soni ji good evening, very good evening. Sejal Tomar का आंसर आ चुका है ए, सचिन चौधरी का भी आंसर आ चुका है ए, आकाश राठौड़ ने बोला है सर सी होगा, दीपाक्षी बालियान का आंसर ए, कुसुम प्रजापति का आंसर बी आ चुका है यहाँ पे, कुलदीप चौधरी का आंसर ए, हिमांशु का आंसर ए, दीपाक्षी का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। तो देखेंगे क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। कशिश श्रीवास्तव का भी आंसर ए, रूपम राव का भी आंसर ए आ चुका है। तो चलिए चेक करेंगे। देखिए DECO और यहाँ पे देखिए DES आ गया, यहाँ पे DECO, 3 और जो एक है दोनों में कॉमन चल रहा है, लेकिन देखिए आर जो है आपका बाद में आता है किसके, L के। तो सबसे पहले तो आपका क्या आ जाएगा, DECOLLETE, सबसे पहले तो ये आएगा। इसके बाद में देखिए फिर से DECO वाले पे ही चलते हैं और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका ROUS, decorous आ गया। फिर देखिए उसके बाद में हम कहाँ चलेंगे, अब देखिए DESE, यहाँ पे DESI दिया हुआ है और यहाँ पे DEST है, तो सबसे पहले हमारा 2 वाला आ जाएगा, DESECRATE, ठीक है। तो यहाँ पे 1 आ चुका है, 3 आ चुका है, 2 आ चुका है। अब देखिए 4 और 5 में से कौन सा पहले आएगा, 4 को देखते हैं, देखिए DESI और यहाँ पे T दिया हुआ है तो पहले आ जाएगा 4 नंबर डेस्पिकेबल।
तो यहाँ पे 4 और सबसे लास्ट में आ गया डेस्टिट्यूट, तो ये आ गया 5। तो यहाँ पे देखिए ऑर्डर जो बना है वो क्या बना है, 1 3 2 4 5, जो कि है ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन जे ए जो होगा वो आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। इसी तरह से आंसर करते रहिए, मनोबल आप सभी का बना रहेगा एकदम ऊंचा, क्योंकि देखिए कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जी। प्रश्न संख्या 9, क्या हो जाएगा यहाँ पे correct answer? Effacers, effacing, effaceable, effacements and effacement. तो क्या होगा यहाँ पे करेक्ट? चलिए सेजल तोमर का आंसर आ चुका है हमारे पास 9th का बी, दीपाक्षी का आंसर बी, आंचल उज्ज्वल का आंसर आ चुका है A, Deepakshi Baliyan B, Sachin Chaudhary B, Kuldeep Chaudhary का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में बी, मोनू रघुवंशी जी जल्दी से आंसर करेंगे, क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? चारू सिंगल का भी आंसर आ चुका है बी। तो जितने बच्चे देखते हैं बी आंसर कर रहे हैं सभी का सही होगा या गलत होगा चेक कर लेते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपको, यहाँ पे क्या दिया हुआ है। सबसे पहले देखिए EFFA आ गया, यहाँ पे भी EFFA, EFFA, सभी में EFFA, C भी यहाँ पे है तो सभी में C मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे E मिला, यहाँ पे भी E मिला और यहाँ पे भी E मिला और यहाँ पे भी आपको E मिल चुका है। तो कौन सा आपका सबसे पहले आना चाहिए? तो सबसे पहले देखते हैं क्या आएगा। यहाँ पे E के बाद A मिल गया तो सबसे पहले आपका थर्ड नंबर आएगा। थर्ड नंबर जो होगा वो क्या होगा, सबसे पहले आ जाएगा। नंबर 3 है जो होगा आपका सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद देखिए आपका क्या आना चाहिए, उसके बाद आपका आना चाहिए 4। ई के बाद आपका ए है और उसके बाद में आपका क्या मिल रहा है आपके पास में एम मिल रहा है, या फिर 5 आना चाहिए EM। तो देखिए EFFA, EFFA, CEMENT, CEMENT। तो 3 के बाद आपका आया 5 और 5 के बाद आपका आ जाएगा 4, EFFA CEMENTS। तो यहाँ पे आ गया 4 और 4 के बाद में जो आपका आएगा वो आएगा 1। देखिए 4 के बाद में जो आपका आएगा वो 1 आ जाएगा और सबसे लास्ट में आपका क्या बचेगा, 2 बचा है, तो 2 पे हमारा क्या है एफएसिंग। तो 3 5 4 1 2 ऐसा है ऑप्शन बी। तो जितने बच्चों ने ऑप्शन बी आंसर किया है सभी का आंसर एकदम करेक्ट है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। अच्छा, जाट किसी की सुनते नहीं है, जाट अपने मन की करते हैं। ओके, वीर योद्धा हैं जाट हमारे देश के। ठीक है, जो आर्मी में हमारी इंडियन आर्मी है वहाँ पे भी जो जाट बटालियन है उसको काफ़ी अच्छे से जाना जाता है।
चलिए हाँ जी, करेंगे प्रश्न संख्या 10 का आंसर। तो प्रश्न संख्या 10 का आंसर क्या हो जाएगा? ये चल क्या रहा है यहाँ पे, कमेंट्स में चल क्या रहा है यहाँ पे? तुम लोग रीजनिंग की क्लास में आए तो रीजनिंग पढ़ो ना, क्या जाट वाटों को लेके बैठ गए हो। तो देखिए प्रश्न संख्या 10 क्या है हमारे पास में, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Hello Rahul Maurya ji, very good evening. चलिए 10th का आंसर आ चुका है ए। सेजल, सचिन, सुदीप, हिमांशु, कुलदीप, राहुल मौर्य, दीपाक्षी बालियान, आंचल उज्जवल, आकाश राठौड़ का आंसर आ चुका है सी। बाकी बच्चों ने आंसर किया है ए, बाकी बच्चों का आंसर ए, लेकिन आकाश राठौड़ का आंसर आया हमारे पास में सी। तो देखेंगे क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो चलिए देखिए <clears throat> एग्जैक्ट्स, तो सबसे पहले तो ए आ गया, यहाँ पे क्या आ जाएगा, एग्जैक्ट्स आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखिए एग्जैक्टली आ जाएगा, आपका क्या आना चाहिए, एग्जैक्टली आना चाहिए, या फिर एक मिनट, नहीं नहीं, टी पहले नहीं आएगा, टी पहले नहीं आएगा, नहीं ये गलत करा है हमने, इसको सही करते हैं। सबसे पहले देखिए क्या आना चाहिए, ये आना चाहिए 4 नंबर, EXACERBATE, सबसे पहले 4 नंबर आया। उसके बाद में देखिए एग्जैक्टली, और यहाँ पे एस आ रहा है, तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, एग्जैक्टली आ जाएगा। इसके बाद में क्या आना चाहिए, एग्जैक्टली, ठीक है। उसके बाद में देखिए आपका आना चाहिए एग्जैक्ट्स आना चाहिए, तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास आया 4, उसके बाद हमारे पास आ गया 3, फिर आपका आ गया 1, फिर देखिए एग्जोटिक और एग्जॉस्ट में से क्या आएगा हमारे पास में, तो उसके बाद आ जाएगा एग्जॉस्ट, तो यहाँ पे 5 आ गया, और सबसे लास्ट में क्या आ जाएगा, एग्जॉटिक आ जाएगा। तो जो करेक्ट आंसर निकलेगा हमारा क्या निकलेगा, 4 3 1 5 2, ऐसा है ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Lovely Mishra ji good evening, very good evening Lovely. तो चलेंगे प्रश्न संख्या 11 पर। प्रश्न संख्या 11 आप सभी के सामने आ चुका है प्रश्न। तो क्लास को लाइक शेयर कर दीजिए एक बार, जितने बच्चे नए जुड़े हैं अभी। तो प्रश्न संख्या 10 का जो आंसर होगा हमारे पास में क्या निकल के आ जाएगा। लवली मिश्रा का भी आंसर ए आया लास्ट प्रश्न का, दीपाक्षी का भी आंसर ए, मोनू रघुवंशी ने भी आंसर किया था ए। तो प्रश्न संख्या 11 का जो आंसर होगा हमारे पास में क्या निकल के आ जाएगा, प्रश्न संख्या 11 का जो करेक्ट आंसर होगा क्या निकल के आ जाएगा जी, कर देंगे कमेंट फटाफट से, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। जी सचिन चौधरी का आंसर आ चुका है बी। राहुल मौर्य जी आप अपने डेटा की स्पीड बढ़ा लीजिए बेटा, डेटा की स्पीड बढ़ा लीजिए। आर्यक सिंह का आंसर आ चुका है ए, सेजल तोमर का answer A, Deepakshi Baliyan A, Kashish Srivastava A, Charu Singhal का भी आंसर आ चुका है यहाँ पे ए, कुलदीप चौधरी का भी आंसर ए, राहुल मौर्य का भी आंसर आ चुका है ए, अदिति श्रीवास्तव का answer A, Himanshu Singh A, Rupam Rao का भी आंसर आ चुका है ए, और आंचल ने भी आंसर कर दिया है ए। तो देखिए सबसे पहले CADA, यहाँ पे CAD CAD सब डबल D और यहाँ पे DE, तो सबसे पहले तो फर्स्ट आ जाएगा CADARTRALLY, तो सबसे पहले एक आ गया। एक के बाद में देखिए यहाँ पे A है और यहाँ पे D मिल गया हमें, और यहाँ पे भी D मिल रहा था लेकिन I और S तक तो सेम है, लेकिन यहाँ पे F आ गया, तो देखिए इसलिए क्या आ जाएगा CADDISFLIES, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आप सभी का 2 आ जाएगा। 2 के बाद में देखिए यहाँ पे ये वाला आ जाएगा 4, तो CADDISWORMS, तो यहाँ पे 4 आ गया। 4 के बाद में देखिए TETS है और यहाँ पे आपका कौन सा बचा है U आ गया, तो देखिए यहाँ पे आ जाएगा 5 नंबर और उसके बाद में आपका आ जाएगा 3 नंबर। तो 1 2 4 5 3 जो ये होगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1 2 4 5 3 will be your correct answer. तो ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे, चलेंगे अगले प्रश्न पर। प्रश्न संख्या 12 आप सभी के सामने कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। स्टॉर्म, स्ट्रैप, स्ट्रैंगल, स्टैम्प्ड और सेटायर। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर? जी क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर? तो देखिए स्टॉर्म, स्ट्रैप, स्ट्रैंगल्ड, स्टैम्प्ड और सेटायर, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? यस, जल्दी से बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। हाँ जी, प्रश्न संख्या 12 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? चलिए, दीपाक्षी बालियान का सी, आंचल उज्जवल का बी, वर्तिका का आंसर बी, आर्यक सिंह ने आंसर कर दिया है सी, हिमांशु का आंसर सी, राहुल मौर्य का भी आंसर आ चुका है सी, कुलदीप चौधरी का भी आंसर आ चुका है सी। तो देखिए सबसे पहले तो आ जाएगा सेटायर। तो देखिए ए से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पे सबसे पहले 5 आ गया। सेटायर के बाद में देखिए हमारे पास में क्या आना चाहिए। सेटायर के बाद में जो हमारे पास में निकल के आएगा वो आएगा स्टैम्प्ड, क्योंकि STA आ गया, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा 4 आ गया, ठीक है। फिर आपका आना चाहिए स्टॉर्म, STORM, जो कि आ गया हमारा कहाँ पे, 1 पे। तो देखिए 5 4 1 वाला एक ही ऑप्शन है सी, तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका आ जाएगा स्ट्रैंगल, ये आ गया आपका 3 पे और बचा आपका स्ट्रैप, तो स्ट्रैप आएगा सबसे लास्ट में। तो यहाँ पे 5 4 1 3 2, ये आपका ऑप्शन सी जो कि एकदम करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पे जितने बच्चों ने सी आंसर किया है, सी आप सभी का एकदम सही आंसर होगा। आंचल वर्मा, आदिति श्रीवास्तव, वर्तिका, कशिश श्रीवास्तव, सभी का आंसर एकदम सही। तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। Preview, preventive, prefer and preformation के लिए कौन सा ऑर्डर सही है? दिए गए शब्दों को शब्दावली के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। दिए गए शब्दों को तो सी तो आंसर किया है ना बेटा, आंचल बेटा सी तो आंसर किया लास्ट क्वेश्चन का, हमने सी ही आंसर किया है जी। क्या होगा यहाँ पे correct answer? C will be your correct answer. तो देखिए preview, preventive, prefer and preformation, क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए कशिश का आंसर आ चुका है यहाँ पे सी, सचिन चौधरी का आंसर ए। तो देखिए सबसे पहले प्री इधर गिवन है, प्री एफ, और यहाँ पे भी प्री एफ, PREV और यहाँ पे PREV। तो देखिए सबसे पहले एफ वालों को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आ जाएगा थर्ड, यानी कि प्रीफर आ जाएगा, सबसे पहले प्रीफर आ जाएगा थर्ड वाला। प्रीफर के बाद में आ जाएगा प्रीफॉर्मेशन, प्रीफॉर्मेशन। तो यहाँ पे देखिए 3 के बाद में आएगा 4, प्रीफॉर्मेशन। तो 3 के बाद आपका 4 आ गया, ठीक है। 4 के बाद हमारा क्या आना चाहिए, प्रिवेंटिव है और एक प्रिव्यू है। तो देखिए आई से पहले ई आएगा तो प्रिवेंटिव, तो यहाँ पे आ गया प्रिवेंटिव जो कि है 2, और सबसे लास्ट में आपका आ जाएगा प्रिव्यू, सबसे लास्ट में जो आएगा प्रिव्यू। तो 3 4 2 1, 3 4 2 1, that will be your correct answer. और ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी जो होगा वो आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। लवली मिश्रा बी नहीं होगा बेटा, सी होगा। तो जितने बच्चों ने सी आंसर किया है, वर्तिका, आंचल उज्जवल, कशिश, दीपाक्षी बालियान, सेजल तोमर, चारू सिंगल, आंचल उज्जवल, रूपम राव, मोनू रघुवंशी, आर्यक सिंह, कुलदीप सिंह, सभी का आंसर क्या है, एकदम सही। तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आप सभी के सामने। हाँ जी, फीबल, फ्रॉम, फ्लोर, फॉर्म और फ्लोरोसेंट, क्या होगा यहाँ पे सही डिक्शनरी ऑर्डर इन सभी का? क्या होगा इन सभी का सही डिक्शनरी ऑर्डर? चलिए करेंगे सही आंसर जी। देखिए feeble, from, floor, form and fluorescent, क्या होगा यहाँ पे हमारा सही आंसर? तो चलिए फटाफट से कर देंगे सभी लोग आंसर। चलिए देखिए हमारी क्लास का कैसा जुनून है। वर्तिका की सुबह से तबीयत खराब है फिर भी बच्ची क्लास देखने आ गई है। वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे। देखिए feeble, from, floor, form and fluorescent, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? आर्यक सिंह का आंसर ए, वर्तिका का आंसर ए, हिमांशु सिंह का आंसर आ चुका है सी। तो देखिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए शाबाश, बहुत अच्छे। राहुल मौर्य का भी आंसर आ चुका है ए, कशिश श्रीवास्तव का आंसर ए, दीपाक्षी बालियान का भी आंसर आ चुका है ए। तो देखिए सबसे पहले तो फीबल आ जाएगा, सबसे पहले क्या आएगा, फीबल, क्योंकि देखिए ई सबसे पहले आ रहा है। अब देखिए ई के बाद आर, एल, ओ और एल। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा, इन सबसे पहले एल आ जाएगा तो फ्लोर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फ्लोर आ जाएगा। अब देखिए एफ आर आ गया यहाँ पे और आपको ओ दिया हुआ है, ओ गिवन है और एफ एल you given है। तो यहाँ पे देखिए क्या होना चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे एफ एल यू यहाँ पे आपको गिवन है क्या, देखिए FL से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे FLO है, ठीक है, तो FLUORESCENT fluorescent आ जाएगा। फ्लोरोसेंट के बाद में देखिए क्या आना चाहिए आपका, 4 पे फोम आ जाएगा, तो फोम आ गया। और सबसे लास्ट में क्या बचा है, फ्रोम। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑर्डर बन रहा है हमारा बन रहा है 1, उसके बाद में बना 3, 3 के बाद में 5 और फिर आ गया 4 और फिर 2, 1 3 5 4 2। ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए जितने बच्चों ने आंसर किया है सभी का आंसर एकदम सही, वेरी गुड, बहुत अच्छे, लाजवाब, जबरदस्त। चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे, क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर जी। अगला प्रश्न है आप सभी के सामने, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Train, topper, tingling, tumbler and traction. Train, topper, tingling, tumbler and traction, क्या हो जाएगा यहां पे करेक्ट आंसर इस प्रश्न के लिए जी। प्रश्न संख्या 14 का करेक्ट आंसर क्या होगा हमारे पास में, प्रश्न संख्या 14 के लिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए आर्यक सिंह का आंसर आ चुका है डी, सेजल तोमर का भी आंसर आ चुका है डी, दीपाक्षी का answer D, Sejal Tomar D, Kuldeep Chaudhary का डी, वर्तिका का भी आंसर आ चुका है डी, दीपाक्षी बालियान डी, राहुल मौर्य का आंसर डी, रूपम राव का भी आंसर आ चुका है डी। तो देखते हैं, देखिए सबसे पहले क्या आएगा, TI आ गया, TI, तो सबसे पहले तो आई वाला आ जाएगा, टिंगलिंग, सबसे पहले क्या आ गया, टिंगलिंग आ गया। उसके बाद देखिए आपका क्या आना चाहिए, उसके बाद आप सभी का क्या आना चाहिए, आपका TO आना चाहिए, तो यहाँ पे आ जाएगा TOPPER। तो 3 के बाद में आपका आ गया 2, और उसके बाद में देखिए TRA, तो ट्रैक्शन आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा ट्रैक्शन यानी कि 5, और फिर आना चाहिए ट्रेन TRAIN, तो 1, और बचा आपका 4, 4 पे है आपका टम्बलर, 4 पे है आप सभी का टम्बलर। तो 3 2 5 1 4 जो होगा आप सभी का क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, जो कि है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आप सभी का एकदम सही आंसर हो जाएगा। चलेंगे अगले प्रश्न पर, बहुत लाजवाब, वेरी गुड। इसी तरह से स्पीड बनाए रखो, अगर इसे इतनी स्पीड से वहां पे आंसर कर दोगे ना मजा आ जाएगा, एग्जाम में आंसर कर दोगे इतनी स्पीड के साथ तो मजा आ जाएगा। देखिए ग्लोब, ग्रुप, ग्लिच, गैप और ग्लेड, क्या होगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा correct answer? Globe, group, glitch and gap and glade, what will be our correct answer? चलिए तो यहां पे क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर?
जितने बच्चे हमारी क्लास में अभी नए जुड़े हैं सभी लोग लाइक करेंगे क्लास को, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे safalta.com के चैनल को। तो देखिए globe, group, glitch, gap and glade answer आने लगा है। वर्तिका का आंसर डी आ चुका है, कशिश श्रीवास्तव का भी आंसर डी आ चुका है, लवकुश जायसवाल का भी आंसर डी, राहुल मौर्य का answer D, Charu Singhal D, Lovely Mishra का आंसर आया बी, सेजल तोमर डी, हिमांशु सिंह का answer D, Rupam Rao D, Kuldeep Chaudhary का आंसर डी, आंचल उज्जवल का आंसर भी आ चुका है डी, सचिन चौधरी का भी आंसर आ चुका है डी और दीपाक्षी बालियान का भी आंसर है डी। तो चलिए चेक करेंगे किस किस का आंसर है यहाँ पे एकदम सही और सटीक, कितने बच्चों का आंसर सही और सटीक है। तो देखिए सबसे पहले तो गैप आ जाएगा, यानी कि 4 आ गया आपका। गैप के बाद में आपका क्या आना चाहिए, ग्लेड आना चाहिए, GLADE, GLADE आपका 5 आ जाएगा। फिर देखिए आना चाहिए GLI, तो GLITCH glitch वाला आ गया 3, और 3 के बाद में देखिए GLO और GR, तो L पहले आ जाएगा, तो GLOBE यहाँ पे आ गया 1, और फिर आपका आ जाएगा ग्रुप, तो यहाँ पे आ जाएगा 2। तो 4 5 3 1 2 आप सभी का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। जितने बच्चों ने आंसर किया है वो सभी का एकदम करेक्ट आंसर है। बहुत अच्छे, लाजवाब लाजवाब। चलिए अगला प्रश्न आप सभी के पास में, अगला प्रश्न आप सभी के पास में, counter, crop, create, carnation and creator, यहाँ पे क्या होगा आप सभी का सही डिक्शनरी ऑर्डर जी, क्या हो जाएगा यहाँ पे सही डिक्शनरी ऑर्डर जी। लवली मिश्रा 100% आपका आंसर सही था, डी ही हमारा करेक्ट आंसर था वहां पे, तो डी ही हमारा सभी का करेक्ट आंसर था। तो जितने बच्चे नए बच्चे जुड़े हैं क्लास में सभी लोग क्लास को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। चलिए, अरे भाई ये रिश्तेदारी अपने गांव का एड्रेस बाद में निकाल लेना, क्लास पे फोकस कर लो सभी लोग, या फिर आज ही बता दोगे आप कहाँ से हो, क्या करते हो, क्यों करते हो। चलिए 16th का आंसर आ चुका है यहाँ पे ए, सेजल तोमर का आंसर ए, सचिन चौधरी का आंसर ए, आर्यक सिंह का आंसर ए, वर्तिका का आंसर ए, अमित कुमार का answer B, Kuldeep Chaudhary A, Rahul Maurya का आंसर ए, रूपम राव ए, दीपाक्षी बालियान ए, आंचल उज्जवल का भी आंसर ए, लवकुश जायसवाल ने भी आंसर कर दिया है यहाँ पे डी, लवली मिश्रा का भी आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। तो देखते हैं कितने बच्चों का आंसर एकदम सही है, कितने बच्चों ने आंसर किया है एकदम करेक्ट और एक्यूरेट। चेक करेंगे, देखिए सबसे पहले चेक करते हैं। देखिए यहाँ पे आना चाहिए कार्नेशन, CARNATION, तो सबसे पहले आपका आएगा 4, और 4 के बाद में जो आपका आएगा वो आ जाएगा देखिए CO, CO counter, तो 4 के बाद में आप सभी का क्या आ जाएगा, काउंटर आ जाएगा, यानी कि 1 आ गया। और 1 के बाद में आपका क्या आना चाहिए, 1 के बाद में आप सभी का क्या आना चाहिए, देखिए आएगा 3, तो देखिए CRE, CREATE, ठीक है। और 3 के बाद में आप सभी का आना चाहिए CREA, CREATOR, तो यहाँ पे 5 और लास्ट में बचा आपका 2, तो क्रॉप आ जाएगा 4 1 3 5 2। तो ये आप सभी का क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, अगला प्रश्न आप सभी के सामने। <laughs> चलो आगे चलो। क्वेश्चन नंबर 17 है कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के आने वाले क्रम के अनुसार लिखिए। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। मतलब कुछ बच्चे तो इतने कमाल होते हैं ना, बहुत ही बेहतरीन होते हैं। हिमांशु बेटा खेल रहे हो आप, बहुत सही खेल रहे हो। यस कशिश बेटा, अगर ऐसे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते तो मतलब एग्जाम में तो कुछ आपको दिमाग लगाना ही नहीं पड़ता है ना, सारा एग्जाम एकदम ईजी हो जाता। चलिए वर्तिका का आंसर आ चुका है ए, सेजल तोमर का आंसर ए, सचिन चौधरी का आंसर ए, आर्यक सिंह का भी आंसर आ चुका है ए, रूपम राव का आंसर ए, चारू सिंघल ए, राहुल मौर्य ए, अदिति श्रीवास्तव का भी आंसर आया ए, आंचल का answer A, Kashish Srivastava A, Himanshu Singh A, Kuldeep Chaudhary A, Deepakshi Baliyan का भी आंसर आ चुका है ए। तो देखिए सबसे पहले तो ए दिख गया हमें, तो यहाँ पे XANTHIC, तो यहाँ पे आ गया 3। 3 के बाद देखिए क्या आ जाएगा आपका XE आ गया, तो सबसे पहले XENONS, तो यहाँ पे आ गया 1। उसके बाद में देखिए आपका क्या आना चाहिए, 3 के बाद में आपका 1 आ चुका है, नहीं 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 XENI, तो देखिए आई वाला आएगा, आई वाला आएगा, एक मिनट रुकिएगा, let me correct it, let me correct it. 3 के बाद में जो आपका आएगा वो आएगा, 3 के बाद में आपका 4 आना चाहिए, XENIANS, तो 3 के बाद आपका 4 आ जाएगा। उसके बाद आपका आएगा 1 XENONS, तो यहाँ पे 1 आ गया। फिर आपका 2 आ जाएगा XYLYLS, और सबसे लास्ट में आ जाएगा XYST 5। तो 3 4 1 2 5, 3 4 1 2 5, ऐसा कौन सा है? ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा जी। ऑप्शन ए जो है वो आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेटा सर को स्माइल करके तो तुम्हें प्राउड फील हो रहा है, बेटा सिलेक्शन ले लोगे ना उस दिन बड़ा प्राउड फील होगा सर को। तुम्हें तो अभी सर को हंसा के प्राउड फील हो रहा है, लेकिन सचिन जिस दिन तुम सिलेक्शन लोगे ना उस दिन मजा आ जाएगा, सर को प्राउड उसी दिन फील होगा।
चलो प्रश्न संख्या 18, प्रश्न संख्या 18, क्लास पे ध्यान दो, क्लास को लाइक शेयर कर दो एक बार। चलो इसी बात पे क्लास को लाइक शेयर करते रहो। Waste, wrong, witty, Worcester and warlike, तो क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? तो देखिए 18th का आंसर सी, सचिन चौधरी का answer C, Sejal Tomar C, Aditi Srivastava C, Kashish Srivastava C, Sejal Tomar C, Aryak Singh C, Rahul Maurya C, Vartika का आंसर भी आ चुका है सी, दीपाक्षी का भी answer C, Lavkush Jaiswal C, Kuldeep Chaudhary का भी आंसर आ चुका है सी। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले वॉर लाइक आ जाएगा, सबसे पहले क्या आएगा? वॉर लाइक, ठीक है। वॉर लाइक के बाद आपका क्या आना चाहिए? वेस्ट आना चाहिए। वेस्ट आ गया तो सबसे पहले 5, 5 के बाद हमारा आया 1, फिर देखिए विटी, सबसे पहले क्या आएगा? विटी आएगा, ठीक है, यहाँ पे 3 आ गया। अब देखिए 2 और 4 में से क्या आना चाहिए? तो 2 और 4 में से आएगा वोर, WOR आ गया, WORCESTER, तो यहाँ पे आ गया 4 और सबसे लास्ट में आ जाएगा रॉन्ग, यानी कि 2। तो जो करेक्ट आंसर होगा हमारे पास क्या हो जाएगा? 5 1 3 4 2। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? सी। तो ऑप्शन सी आप सभी का क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा जी। चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, हाँ जी, अगला प्रश्न आप सभी के सामने। 18th का आंसर क्या आ जाएगा आपका? सी आ जाएगा जी।
कितना दे दिया।
चलिए robbed, roster, roasted, rod and roller, क्या होगा यहाँ पे सही ऑर्डर? डिक्शनरी ऑर्डर बताएंगे क्या हो जाएगा correct dictionary order. Robbed, roster, roasted, rod and roller, क्या होगा यहाँ पे सही डिक्शनरी ऑर्डर? चलिए दीपाक्षी का आंसर 18th का सी था। हाँ जी, 19th का आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर 19th का? तो 19th का जो करेक्ट आंसर होगा हमारे पास में क्या निकल के आ जाएगा? चलिए 19th का सेजल तोमर का आंसर आ चुका है डी, कशिश का answer D, Vartika D, Sachin Chaudhary का डी, दीपाक्षी बालियान डी, अमित कुमार का आंसर डी, कुलदीप चौधरी का आंसर डी, सॉरी अमित कुमार ने बी आंसर किया है। अमित बेटा एक बार फिर से चेक करो। राहुल मौर्य का D, Aditi Srivastava D, Lovely Mishra का आंसर डी, लवकुश जायसवाल ने भी बोला है डी, आंचल उज्जवल का भी आंसर आया डी, आर्यक सिंह डी, दीपाक्षी का आंसर डी, चारू सिंगल का भी आंसर आ चुका है यहाँ पे डी। तो चलिए चेक करेंगे एक बार। देखिए RO, सभी RO से स्टार्ट हो रहे हैं लेकिन ए आ गया और डी आ गया यहाँ पे। तो देखिए ROAD, सबसे पहले आपका आ गया 4, ठीक है। 4 के बाद में जो आपका आना चाहिए वो क्या आना चाहिए? यहाँ पे देखिए ROAS आ गया और S के बाद T भी है, तो देखिए ROST और यहाँ पे E आ रहा है और यहाँ पे भी E, लेकिन यहाँ R था यहाँ D आ गया, तो क्या बनेगा? रोस्टेड आ जाएगा। सबसे पहले क्या आ जाएगा? रोस्टेड। तो 4 के बाद में आ जाएगा 3 और फिर देखिए ROLLER, ROLLER, तो यहाँ पे आया 5, तो 4 3 5 वाला कौन कौन सा ऑप्शन है, डी। तो डी जो होगा आप सभी का करेक्ट हो जाएगा। फिर आपका आ जाएगा 1 यानी कि रॉब्ड, और उसके बाद में आ जाएगा आपका 2 यानी कि रोस्टर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 4 3 5 1 2, ऑप्शन डी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर होगा। PK ji good evening, very good evening. तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। Clamp, cloud, cable, channel, canal और कैप्रिकॉन। आपके ऑप्शंस जो हैं clamp, cloud, cable, canal and Capricorn. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे सही ऑर्डर? तो यहाँ पे जो हमारा सही ऑर्डर होगा क्या निकल के आ जाएगा जी, clamp, cloud, cable, canal and Capricorn में से क्या होगा सही ऑर्डर? डिक्शनरी क्रम में जमाएंगे सभी को। सचिन का आंसर आ चुका है A, Deepakshi A, Vartika B, Deepakshi A, Amit Kumar का आंसर आ चुका है हमारे पास में ए। तो देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर करेंगे यहाँ पे, कितने बच्चे करेंगे यहाँ पे सही आंसर जी। कुलदीप चौधरी का आंसर ए, हिमांशु का आंसर बी, सेजल तोमर का भी आंसर आ चुका है बी, चारू सिंगल का आंसर आया बी, दीपाक्षी ए, मोनू रघुवंशी का आंसर आया बी।
ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ
it's okay बेटा, पीके समझता हूं मैं, ये टाइम थोड़ा आपका है, खाने भोजन का ही टाइम है, समझ गया मैं बेटा, it's okay बेटा, कोई ना, बाकी की क्लास आप रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा। Akash Rathore A, Lovely Mishra B, Rakesh Kumar का आंसर सी आया, आर्यक सिंह का आंसर ए, लवकुश जायसवाल का आंसर बी, कशिश ने आंसर कर दिया है 3 4 5 1 2 जो कि है ऑप्शन बी। तो देखिए सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे क्या आ जाएगा। देखिए CAB और CAN में से पहले क्या आएगा, आप सभी का बी आ जाएगा, CABLE, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या आना चाहिए, केबल के बाद में क्या आना चाहिए आपका, आना चाहिए कैनल। यहाँ पे 3 आ गया, 4 आ गया, तो 3 4 से एक ही ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है बी, तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आपका आ जाएगा कैप्रिकॉन, फिर आपका आ गया कैप्रिकॉन यानी कि 5, और उसके बाद में आपका क्लैंप आ गया यानी कि 1, और उसके बाद में आ गया क्लाउड यानी कि 2। तो 3 4 5 1 2 आप सभी का क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन बी जो होगा आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आप सभी के सामने, हाँ जी बी आंसर आप सभी का करेक्ट है, आर्यक एकदम करेक्ट है जी। तो जितने बच्चों ने बी आंसर किया सभी का करेक्ट, और जितने बच्चों ने ए आंसर किया सभी का था गलत। तो देखिए अगला प्रश्न है pragmatic, protect, pestle, postal and pebble, क्या होगा यहाँ पे सही डिक्शनरी ऑर्डर, क्या होगा यहाँ पे सही डिक्शनरी ऑर्डर? तो 21 आप सभी के सामने क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट डिक्शनरी ऑर्डर हमारे पास में। तो चलेंगे करेंगे जल्दी से आंसर, क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर।
अदिति बेटा आपका करेक्ट था, मैंने देख लिया था। Good evening Pramod Kumar ji, very good evening. Vartika का आंसर सी, सचिन चौधरी का आंसर बी, हिमांशु का आंसर सी, सेजल तोमर बी, आर्यक का answer B, Rahul Maurya C, Charu Singhal का भी आंसर आ चुका है बी। तो देखेंगे, चलिए सबसे पहले देखिए ए आ रहा है तो पेस्टल आ जाएगा आपका, तो यहाँ पे 3 आया, तो 3 से अब देखो ये एलिमिनेट हो गया, ये एलिमिनेट हो गया, बाकी बी और सी में से आंसर आएगा। अब तुम करेक्ट कर लो कौन सा आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आना चाहिए, बी के बाद क्या आ जाएगा, पेबल आ गया, ठीक है, पेबल, तो 5 आ गया, तो 3 5, तो बी आंसर करेक्ट है, सी आपका गलत हो जाएगा। तो बी जो होगा, जितने बच्चों का सही आ रहा है करेक्ट आंसर आ रहा है बी। तो फिर देखिए 4 आ जाएगा आपका पोस्टल, फिर 1 पे आ जाएगा प्रैग्मेटिक और 2 पे आ जाएगा आपका प्रोटेक्ट। तो यहां पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 3 5 4 1 2, it will be your correct answer. तो आंसर बी जो है आप सभी का करेक्ट। तो चलेंगे अगले प्रश्न पर। दिए गए शब्दों को शब्दावली के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। दिए गए शब्दों को शब्दावली के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। Worrisome, wonderful, worthless and wrong. Worrisome, wonderful, worthless and wrong, तो क्या हो जाएगा यहां पे करेक्ट आंसर? जी सी जो था वो आप सभी का रॉन्ग था, बी आंसर करेक्ट था, बी आंसर आप सभी का एकदम करेक्ट था, ठीक है। तो लवली मिश्रा, आंचल, अदिति सभी का आंसर एकदम सही था जी। तो देखिए worrisome, wonderful, worthless and wrong, इन सब में से क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? तो देखिए WOR WOR WON, तो सबसे पहले तो यहां पे आना चाहिए वंडरफुल, सबसे पहले तो आना चाहिए वंडरफुल जो कि आएगा 2 पे, और 2 से कौन सा ऑप्शन स्टार्ट है हमारे, दो ऑप्शन बी और सी, बी और सी। तो देखेंगे क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। दीपाक्षी का आंसर बी आ चुका, सी आ चुका है, सचिन चौधरी का सी, आर्यक सिंह का बी, आकाश राठौड़ सी, चारू सिंगल का आंसर आ चुका है हमारे पास में बी। तो देखिए वंडरफुल का आया आपका 2 आ गया। अब देखिए 2 के बाद में WORRI और यहाँ पे देखेंगे WORT, तो देखिए यहाँ पे 1 आएगा पहले हमारा, क्या आएगा 1 आ जाएगा वरीसम, और उसके बाद में क्या आएगा वर्थलेस आ जाएगा, उसके बाद में क्या आ जाएगा वर्थलेस, यानी कि आपका 3 आ गया, और 3 के बाद में क्या आना चाहिए 4 आना चाहिए, 4 पे है रॉन्ग, तो 2 1 3 4, 2 1 3 4 ऐसा ऑप्शन बी है। तो ऑप्शन बी जो है आप सभी का यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो सेजल, दीपाक्षी, लवली, राहुल मौर्य, वर्तिका, मोनू रघुवंशी, अमित कुमार, लवली मिश्रा, दीपाक्षी बालियान, सचिन चौधरी, आप सभी ने कर दिया है एकदम शानदार आंसर। आंचल वर्मा जी क्या बोल रहे हैं, thank you sir, हमें रीजनिंग पढ़ाने के लिए आपकी रीजनिंग बहुत अच्छे से समझ में आती है। Thank you very much बेटा, आप डेली क्लास में आइए, आपकी रीजनिंग और अच्छी हो जाएगी। तो बी जो था आप सभी का करेक्ट आंसर था। तो चलिए आज का सेशन था आप सभी का डिक्शनरी ऑर्डर के लिए, डिक्शनरी ऑर्डर के लिए हमारा सेशन था। सबसे पहले जो बच्चे आज हमारे साथ नहीं जुड़े वो लोग क्लास को देखें। आप अभी अपने सारे दोस्तों के साथ क्लास को शेयर करो जितना ज़्यादा हो सके मैक्सिमम। देखिए आप सभी लोग ही हैं जो इस नंबर को आगे बढ़ाएंगे। बेटा आज हम लोग 24 के स्टैंड पे हैं, कल को हम चाहते हैं 240 जाएं, 2400 जाएं, 24,000 भी जाएं एक दिन, ठीक है। तो आप सभी लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जितने बच्चे आज हमारे साथ पहली बार जुड़े, safalta.com के चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, जिससे आगे आने वाले टाइम में आप सभी को क्या मिलेंगे, नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, आपको आगामी जितनी भी क्लासेज होंगी सभी के नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो चलिए जाने से पहले कुछ एक डिटेल्स। आपका एसएससी सर्वोत्तम बैच जो है safalta.com की तरफ से लॉन्च हो चुका है, जिसकी फीस है मात्र 2499 रुपये। वहाँ पे आपको 220 घंटे की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस दी जाएंगी, 30 घंटे के लाइव मॉक टेस्ट डिस्कशन दिया जाएगा, 200 प्लस PDF notes होंगे और कोर्स वैलिडिटी है लाइफ टाइम। चलिए आगे है NDA 2022 star batch, fees है उसकी 1999 और ये 5 फरवरी 2022 से बैच शुरू हो चुका है आप सभी का। आगे आपको दिया गया है UPSSSC लेखपाल 2022 का फाउंडेशन बैच 2, वहां पे आपको देखिए फी रखी गई है 1399 रुपये, 180 प्लस घंटे की आपको लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस दी जाएंगी, 20 घंटे के आपको लाइव मॉक टेस्ट डिस्कशन दिया जाएगा, PDF notes जो मिलेंगे 80 प्लस होंगे और कोर्स की जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम है। चलिए आगे आपको दिया गया है UP police constable live classes का बैच, फी है 1399 रुपये, 11 जनवरी 2022 से हमारा बैच शुरू हो चुका है। तो 180 प्लस आवर्स की लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस आपको मिलेंगी, 150 plus downloadable PDF study material दिए जाएंगे, 40 plus free mock test series दी जाएंगी और कोर्स की वैलिडिटी रहेगी लाइफ टाइम। तो चलिए thank you very much, good night, शुभ रात्रि आप सभी को, जय हिंद जय भारत। safalta.com साथ रहेंगे सक्सेस तक। जी हाँ, चलिए गुड नाइट, वेरी गुड।